प्रिय शिक्षकों, ये जो NIOS का कार्यक्रम है डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, और इस पे बहुत सारे कार्यक्रम हमने शुरू करे हैं और सबसे उसका मुख्य अंग रहा है ये हमारा लाइव टेली प्रोग्राम। इस माध्यम से हम सभी का उद्देश्य ये था कि आप शिक्षकों तक बिल्कुल रूबरू हो पाएँ और आपसे इंटरेक्शन कर पाएँ और आपके सारे क्वेरीज क्वेश्चंस को ले पाएँ। इसी सिलसिले में हमने इस कार्यक्रम को शुरू करा है कि आज हम ये विशेष चर्चा परीक्षा के ऊपर ही करेंगे। परीक्षा कैसे देना है, क्या करना है, कहाँ एग्जामिनेशन सेंटर है और आपने उसकी कैसे तैयारी करनी है परीक्षा में बैठने के लिए, परीक्षा देने के लिए। All these, all these things will be discussed during this discussions. For all information of you all, the teachers, untrained teachers, uh, I must tell you that uh, NIOS has made all the arrangements for smooth and fair conduct of examinations, and uh, since everything, the teaching learning are taking place through online mode, we have tried to upload all the information only through online mode. We have already sent SMS to all the teachers and SMS to all our center superintendent regarding the online materials. आपके हॉल टिकट जो कि आवश्यक है कि आप उसे अपने हमारे पोर्टल से डाउनलोड करें, उसे इसका एक प्रिंट निकालें और वो प्रिंट लेकर के आप परीक्षा के लिए जाएंगे। ये परीक्षा की तिथि 31 मई, 1 जून और 2 जून को रखी गई है। आप सभी इससे परिचित हैं और ये सारे हॉल टिकट्स अपलोड हुए हैं और सारे टीचर्स से मैं अनुरोध करूंगा वो अपना हॉल टिकट डाउनलोड कर लें, प्रिंट निकाल लें और अपने जो आई कार्ड पहले आपको दिया गया था उसके साथ ही वहाँ पे आप पहुँचेंगे। और सारी तैयारियाँ हमारी ओर से हो चुकी हैं, NIOS की ओर से हो चुकी हैं। इस पर एक विशेष चर्चा के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा श्री सी धारुमन जी को कि वो NIOS के प्रिपरेशन ऑन एग्जामिनेशन के ऊपर कुछ प्रकाश डालेंगे ताकि आप सबों को ये पता लगे कि NIOS की क्या तैयारी हो रही है for the smooth and fair conduct of this examination. Sir please.
Thank you Prasad. नमस्कार।
क्वेश्चंस इनवाइट कर लीजिए।
हम्म, सबको पहले
आप पहले बताइए, आप you can ask questions whenever.
अच्छा, फर्स्ट आप स्टार्ट कर दो।
It's all the same. Uh, let me once again welcome on behalf of the National Institute of Open Schooling all our in-service teachers who are, I am sure, ready to write their exams. ये पहला मौका है जब हम लोगों ने परीक्षा आयोजित की है, लेकिन ये अंतिम नहीं है। कई बार हम लोग परीक्षा कराएँगे और आपको कई बार मौका लगेगा परीक्षा लिखने का। अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो पूछना शुरू कर दीजिए, फोन करिए। हमारा टोल फ्री नंबर आपको दिख रहा है one eight zero zero one eight zero two five four three. अगर आपके मन में कोई प्रश्न है वो ज़्यादा जरूरी है, हम उसका उत्तर पहले देना चाहेंगे। जो हम आप लोगों से आज साझा करना चाहेंगे वो ये है कि डीएलएड की परीक्षा पहले तीन विषयों की 501, 502 और 503 की पहली बार आयोजित की जा रही है, लेकिन आपको दो और मौके मिलेंगे जब आप ये परीक्षा लिख पाएंगे। तो घबराइए मत कि किसी कारण से अगर परीक्षा में अच्छा नहीं कर पाए या आपने फॉर्म नहीं भरा है, आपका अटेंडेंस कम हो गया है इसलिए आपको बैठने नहीं दिया जा रहा है, तो इसमें घबराने की जरूरत नहीं है, आपको दो और ऐसे मौके मिलेंगे। सबसे ज्यादा जरूरी है कि आपको पता हो कि किस दिन कहां पर परीक्षा है। ये सारी सूचना वेबसाइट पर डाली जा चुकी है, तो आप अपना हॉल टिकट प्रिंट करें, तैयारी करें और परीक्षा में जाने के लिए अपनी पढ़ाई करें। The exam center has been fixed in close vicinity to your center, study center. However, I have been told and complained by some of the teachers that the exam center is slightly far away. अगर आपका परीक्षा केंद्र थोड़े दूर पर है तो तीन ही दिन तो परीक्षा देनी है, थोड़ा कष्ट उठाइए। अगर दूसरे शहर में परीक्षा केंद्र है तो वहां जाकर के आप रह सकते हैं और अपनी परीक्षा दे सकते हैं। थोड़ा फायदा यह होगा कि अकेले में ज्यादा पढ़ाई कर सकेंगे। So when you are out of the family milieu, perhaps you will get more time to study and prepare for your exam. Remember one thing, this is going to change the fate of your career. If you don't pass your D.El.Ed by 31st March 2019, you would become ineligible to be a teacher. So whatever time left, I know there is not much time left, but still there is not much to be studied as well. You have already studied, written your TMA and got your marks. Please, yeah, please लीजिए।
फोन ले लें सर। हाँ बोलिए,
हाँ बताइए।
आप क्या पूछना चाहते हैं?
पूछे प्लीज, सवाल अपना पूछें।
हम पूछना चाहते हैं हमारा जो सेवेंटी नाइन का जो हाँ सेवेंटीन अंक का जो क्वेश्चन आएगा डीएलएड में
हाँ।
उसमें हम एक अंक का कितना आएगा और और पाँच मार्क का कितना आएगा दस मार्क का कितना आएगा यही पूछना चाहते हैं।
क्वेश्चन का पैटर्न जानना चाहते हैं।
जी। आप कहाँ से बोल रहे हैं?
हम वेस्ट बंगाल से बोल रहे हैं।
अच्छा ठीक है।
हम बताए।
हम लोग क्वेश्चन के पैटर्न पर चर्चा करेंगे, थोड़ी देर बाद चर्चा करेंगे, आप इंतजार
मैं हाँ अभी करेंगे।
हाँ।
करिए, वो आपको बताया जाएगा, ठीक है
हम्म।
ठीक है।
जी। और कोई प्रश्न पूछिए? और कोई शायद फोन आ रहा है दूसरा,
नहीं। हाँ बोलिए।
भूल गया।
कट गया। चलिए, please call us, we will discuss the format of the question paper slightly later. तो प्रश्न पत्र कैसा होगा, कितने प्रश्न लॉन्ग आंसर होंगे, कितने ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, शॉर्ट आंसर होंगे, इसकी चर्चा हम लोग थोड़ी देर में करेंगे, तो इंतजार करिए। लेकिन तीनों विषय की परीक्षा जो आपको देनी है ये आप पढ़ चुके हैं, टीएमए भी आपने लिखा है, तो आपकी तैयारी एक तरह से हो चुकी है, आप ज्यादा घबराएँ नहीं। और मान लीजिए किसी कारण से आपकी परीक्षा बहुत अच्छी नहीं हुई तो आपको हम लोग जुलाई के महीने में या अगस्त में जब दूसरे सेमेस्टर का 504 और 505 की परीक्षा होगी तो दोबारे 501, 502, 503 की परीक्षा देने का मौका देंगे।
दास का बस लेके आना।
सबसे जरूरी है कि आप अपनी परीक्षा बिल्कुल ईमानदारी से लिखें, किसी भी तरह का अनफेयर मींस एडॉप्ट मत करिए। हम लोग खास ध्यान रखेंगे कि आपकी कॉपी जब जंचे तो हम लोग ये देखें कि आपकी कॉपी किसी और की कॉपी से तो नहीं मिल रही है, और अगर ऐसा हुआ तो दोनों कैंडिडेट्स को हम लोग फेल करेंगे। और अगर लार्ज स्केल ऐसे आंसर एक जैसे मिले तो हम लोग एफआईआर भी कराएँगे, सेंटर सुपरिंटेंडेंट के अगेंस्ट भी करेंगे और कैंडिडेट्स के अगेंस्ट भी करेंगे। कॉपी करना उतना ही अपराध है जितना उसमें मदद करना है।
फ़ोन ले लें सर।
हाँ प्लीज फोन लेते रहिए,
जी बताइए।
हाँ सर एक होल्ड गई।
हाँ पूछे प्लीज़। हेलो।
हेलो।
जी बताइए।
जी सर नमस्कार।
हाँ नमस्ते बोलिए।
जी सर मैं आशुतोष बोल रहा हूँ, डीएलएड का STUDENT हूँ।
हम्म। हम्म।
बोलिए आशुतोष, प्रश्न पूछिए,
जी मेरा एक प्रश्न है कि सर जो एग्जाम शुरू होने वाले हैं हमारे सभी के, तो पहले तो मैं अपने साथियों को हार्दिक शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ।
प्रश्न पूछो।
और जी सर प्रश्न ये है कि हमारे हमें एडमिट के साथ क्या क्या ले जाना है, इसके अलावा फोटोग्राफ भी ले जाना है या फिर कुछ फोटो आईडी प्रूफ ले जाना है?
नहीं, अभी कुछ भी नहीं लेके जाना है जवाब। तो आपने अपना हॉल टिकट आप डाउनलोड कीजिए पोर्टल से
और क्या ले जाना है सर? जी।
और साथ में अपना आई कार्ड जो पहले आपने निकाला होगा, सिर्फ आई कार्ड और अभी जो हॉल टिकट है जिसमें आपके फ़ोटो ऑलरेडी लगे हुए हैं, कोई अलग से फ़ोटो लेके नहीं जाना है। इसमें आपके परीक्षा केंद्र की पूरी सूचना दी गई है, आप उसे डाउनलोड करें और उसी का एक प्रिंट आउट लेकर के जाना है, साथ में आई कार्ड का प्रिंट आउट लेके जाना है और कुछ भी नहीं।
मोबाइल नहीं अलाउड होगा, कोई और इंस्ट्रूमेंट अलाउड नहीं होंगे, ये जानना जरूरी है।
जी जी जी, कोई मोबाइल फ़ोन नहीं, वो सारी चीज़ें आपके हॉल टिकट पे लिखी हुई है कि आपने सिर्फ अपना लिखने का पेन और पेंसिल लेके जाना है, साथ में एडमिट कार्ड लेके जाना है जो ऑनलाइन आपको अवेलेबल किया गया है।
तो आपका कहना है प्रसाद जी कि अपने एडमिट कार्ड पर जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो ध्यान से पढ़िए और उसको फॉलो करिए।
जी सर, बिल्कुल, उसमें सारे इंस्ट्रक्शंस ऐसे दिए गए हैं कि आपको कितने बजे पहुंचने हैं, कितने बजे से परीक्षा है, परीक्षा का दिन, तिथि, समय सब चीज़ लिखा गया है और आप परीक्षा के लिए क्या-क्या चीज़ें लेके जाएंगे वो सारी चीज़ें उसमें लिखी जा रही है, ताकि आपको ये पता हो कि परीक्षा के दिन आपने क्या लेके वहाँ पे जाना है। वैसे फिर भी मैं आपको बताऊं, आप अपना पेन, पेंसिल, एडमिट कार्ड और आई कार्ड लेके जाना है। इसके अलावा आप अपने साथ कुछ भी कैरी ना करें, वहाँ सब चीज़ आपको बाहर रखवा दिया जाएगा।
So don't carry anything except your admit card, your I card, pen, pencil, what you require to write your answers, and don't carry anything which is not required for writing your exam. If you carry a mobile phone or any other instrument which they are not able to recognize, like very sophisticated, uh, watches, or, uh, sometimes you carry something which looks like a, a recorder or, um, uh, or um, microphone, they will all be confiscated and you may be punished as well. आप अगर ऐसा कोई भी इंस्ट्रूमेंट लेके जा रहे हैं जो परीक्षा केंद्र पर लोगों को समझ में नहीं आ रहा है तो उसको वो कॉन्फिस्केट कर लेंगे, जब्त कर लेंगे, क्योंकि हो सकता है कि आप वो लोग ये मान लें कि कोई ये माइक्रोफोन है या इसके माध्यम से संचार हो सकता है। तो ऐसी कोई भी चीज़ ना लेके जाएं जिसके, जिससे कि परीक्षा केंद्र को ये शक हो कि ये बाहर से संवाद स्थापित करने में मदद कर सकता है।